MAHARAJ जी राधे राधे।
जी राधे राधे।
MAHARAJ जी हम कानपुर से आए हैं।
बताएं।
हम एकादशी व्रत रहते हैं करीब पंद्रह साल से। तो एक MAHARAJ जी मिले, उन्होंने कहा कि इसका उद्यापन कर दो, उसके बाद फिर दोबारा शुरू करो, नहीं तो जो अर्जित आपको एकादशी अर्जित नहीं होगी।
ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं होता।
अच्छा
उद्यापन करना ही है तो झूठ का, कपट का, छल का हम उद्यापन करें, उन्हें छोड़ें।
जी,
एकादशी तो अच्छी चीज़ है, उसको तो करते रहें कंटिन्यू, जरूरत ही नहीं है।
उद्यापन नहीं करना। अच्छा MAHARAJ जी एक प्रश्न और है। MAHARAJ जी हमें एक लड़की है छोटी, वो जो है पढ़ाई कम कर रही इस समय,
क्यों?
पता नहीं वो बैठी है, खड़ी हो, खड़ी हो,
तो पढ़ाई करना चाहिए उनको। बेटा पढ़ाई करो मन लगा के, ठीक है, पढ़ाई करो, पढ़ाई के बिना गति नहीं है आज के युग में, ठीक है, पढ़ाई करो, खुश रहिए, उनको दीजिए।
खड़ी हो ना। MAHARAJ जी राधे राधे।
राधे राधे।
राधे राधे MAHARAJ जी।
राधे राधे।
आप जैसी पुण्य आत्माओं का मेरा सत सत नमन, सत सत वंदन।
खुश रहिए।
MAHARAJ जी मेरी एक पूर्व जन्म की एक समस्या है।
पूर्व जन्म की?
हाँ जी।
बताइए
वो शक्तियाँ हैं वो मुझे परेशान कर रही हैं।
क्या परेशानी है आपको?
मेरा माइंड ख़राब करती हैं कभी कभार।
क्या करती हैं वो शक्तियाँ, कैसे माइंड खराब करती हैं?
वो सुबह जगा देती हैं तीन बजे से बाद, तीन बजे के बाद जगा देती हैं मेरे को।
फिर क्या आप करते हैं?
फिर वो कहती है पूजा कीजिए।
पूजा?
हाँ जी।
कौन सी पूजा?
बस कुछ भी करो, मतलब खड़े हो जाओ, बैठ जाओ और भगवान का भजन करो।
तो अच्छा है, आपकी शक्तियां तो फिर आपको ठीक रास्ते पे ले जा रही हैं, भगवान की ओर ले जा रही हैं।
नहीं MAHARAJ जी फिर कभी कभार जब परेशानी पैदा कर देती है, मतलब मूड को डिस्टर्ब कर देती है मेरा।
आप निरंतर कथाएं सुनते रहिएगा, सदा भगवान का स्मरण, श्रीमन नारायण श्रीमन।
हाँ जी।
और जैसे आज हमने शरणागति की बात बताई है कथा में, उस प्रकार की शरणागति कर दीजिएगा, फिर आपको कोई परेशान नहीं करेगा।
जी जी, अच्छा जी, ठीक है MAHARAJ जी।
ठीक है,
मैं, मेरी पत्नी और मैं आपका पूरा वो देखता हूँ, क्या नाम, भागवत।
कथा, कथा सुनने से आपके जीवन में कोई परिवर्तन हुआ?
हाँ काफ़ी हुआ MAHARAJ जी। हमारी जो पत्नी है वो आपकी निरंतर भागवत सुनती है और मैं योग टीचर हूँ, यहाँ पतंजलि से बिलोंग करता हूँ।
खुश रहिए। अच्छा
तो मैं पूरी दिल्ली में जो है दिल्ली शाहदरा से आया हूँ, तो पूरे पतंजलि को मैं वो सिखाता हूँ।
जी जी।
बाबा रामदेव ने मेरे को पूरा योग सिखाया है, तो वहाँ भी मैं रहा हूँ कभी दिनों से, परंतु ये समस्या हमारी दूर नहीं हो रही MAHARAJ.
अब दूर हो जाएगी, आप निश्चिंत रहिए।
ठीक है MAHARAJ जी, राधे राधे MAHARAJ.